तो फाइनली रॉल एंफिल्ड सूपर मेटियोज 650 को कमपणी सोलर जन्वरी को लॉंच करने वाली है कमपणी ने ओफिसलियर लॉंचिंग डेट भी बता दिया है तो सोलर जन्वरी को आपको इसकी प्रैसिंग देखने को मिलेगी लेकिन लॉंच होने से पहले इस बाइक के बारे में जितनी भी जनकारी है ये सारी जनकारी आपको इस वीडियो में देने वाले है क्योंकि कमपणी ने कुछ टैम पहले ही इस बाइक के बारे में सभी जनकारी दे दिती यह क्रूजर प्लस ट्यूरिंग सेग्मेंट की बाइग है जहां पर रेट्रो क्लासिक लुक मिल जाती है राउंड सेपका जहां पर एलेडी हेडलेम भी लगा हुआ है रियर डाप आपको इसकॉल्प्रेट आपको टैंक देखने को मिल जाती है और इसमें आपको अलग अलग 48 सीजी का पाइला ट्वेन 4 स्टॉक एर ओयल कूल एलेक्ट्रोनिक फ्यूली जेक्शन इंजन लगा हुआ है जो की लगबग 47 पियर्स का पावर और 52.3 एनम का टोजन करती है शिक्स स्पीर गेर बॉक्स के साथ ही आएगी इसके लावा सबसे अच्छी बात इसके फ्रंट म भी सिंगल डिस्प्रिक लगा हुआ है और यह डूल चैनल एबिस के साथ आती है यहान की फ्रंट और रियर दोनों में आपको एबिस मिल जाती है तो इसके जो ग्राउंड के जैसा है 135 mm है बागी सीथाइट 740 mm है फ्यूल टैंक के सटी 15.7 लिटर की है और इसका जो देखने को मिल जागी इसके जो टेल लेंट सेक्षन है तो आपको पीछे फेंडर पे देखने को मिल जागी यह भी राउंड सेप में दी गई है बागे इसमे नीचे इंजन बेस प्लेट लगा हुआ है और इस बाइक में आपको ट्वीन एक्जॉस सिस्टम भी देखने को म देखने को मिल सकती है आपके हिसाफ से इसकी प्राइस क्या होनी चाहिए यह कमेंच से हम बता सकते हैं क्योंकि रॉलेट फुट ने हंटर 350 का प्राइस ही कितना अच्छे बजट रेंज में रख दिया है जिसके वैसे काफी सारे लोग उमीद लगा रहे है कि मेंटी और 650 भ पहले आपको प्राइजिंग इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी तहां पर इस वीडियो में फ्रिल इतना ही थैंक्या फैंस थैंक्स एर वाचिंग लॉचिंग